घल्यू वेवर्स वेल्कम टो मैं चैनल मैं हूं ग leggings uh और आज मैं अपने चैनल पर आपके लेकर आई हूं चावलके पापड की रेसिपि ये चावलके पापड ऐसे हैं जो की चावलके नहीं बनेंगे बलकि खडय चावल से चावल के दानों से इस तरह के चावल से और यह पहद इतने क्रिस्पी और करारे बनते हैं काफी खस्तіire बनते हैं इन्हें मैं साल बढ़ तक इंज्वाये कर सकते हैं मैं traditional recipe मेरी मां की रेसिपी मां बनाया करती थी तो वही रेसिपी आज मैं आप सब के साथ भी शेयर कर रहे हूं इसके लिए मैंने शिंपल निये और आप कोई भी चैवल ले सकते हैं तुप और या फिर कोई विकिन की चवल हो तो मैंने इहाँ पर आप नॉर्मल चोंट लेकर इन्हें एक घंडे से जोडरा और फिर इस फिर बिंगोंहें धू mae sellsा है। पानी को पहले अच्छे से गरम होने देंगे पानी में उबाल आने वाला है तो आप हम यहां पडाल देंगे देशिगी दो चोटे चमच साथ ही मैं यहां पर कुछ मसाले अट करूंगी अजवाइन कलोंजी जिसे कि कुछ लोग मंगरेल भी बोलते हैं रेड चिली फ्लेक्स यहां पर मैंने सूखी मिर्चों को मिक्सी में क्रश कर लिया है आप चाहे तो मिर्ची डाले या फिर ना डाले कुछ लोको पापड में मिर्ची नहीं पसंद होती है साथ ही यह नमक इन सब को अच्छे से मिक्स करेंगे आप देख सकते हैं कि पानी बहुत अच्छे से उबल चुका है अब इस पानी में मैं अपने भीगे हुए चावल डाल दूँगी चावल में से मैंने पानी को निकाल दिया है जावल को पानी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे हम लगतार चलाती हुए पकाएंगे जिससे चावल की लगे नहीं और पानी इसका उबल का गिरे नहीं अभी मैंने गैस का फ्लेम तेज रखा है जिससे के चावल में अच्छे सो उबाल आ जाए फिर हम इसे धिमियाज पर पकाएंगे पानी में उबाल आ गया है तो अब मैं यहाँ पर गैस को मेडियम कर दूँगी अब हमें इसे मेडियम फ्लेम पर पकाना है चावल पक रहे है तो हम इने बीच बीच में चलाते रहेंगे साथ ही इसे मेडियम पर छोड़ भी देंगे पानी जादा है तो मेडियम पर पर बिल्कुल भी जलेंगे नहीं अगर आपने पानी कम लिए है तो आप इसे धिमियाज पर ही पकाएं ध्यान रखिएगा तो इस तरह से जब तक चावल पक कर एकदम गाड़े ना हो जाए तब तक हम इने पकाते रहेंगे आप चावल के पापड बनाने के लिए जो टूटे चावल होते हैं किंटकी वाले उन्हें भी आप यूज़ कर सकते हैं बड़ी आसानी से उन चावल को भी पापड बन जा हैं और यहां पर पानी की क्वांटिटी भी कम हो गई है पानी भी उबल गया है इस तरह के पापड बनाते समय एक बात का ध्यान जरूर रखे कि चावल बहुत अच्छे से गल जाने चाहिए उसका एकदम आटे की तरह हो जाना चाहिए तो हम इसे काफी टाइम तक पकाएं अच्छे से पानी जाता है तो आप देख सकते हैं कि चावल में अभी थोड़ा पानी बाकी है तो हम वाबस से ठख देंगे 3-4 मिनट के लिए साथी आच एकदम सिम्भ है जिससे की चावल बहुत अच्छे प्रकार से गलते भी जा रहे हैं तो पहले हम इसे अच्छे से गल पानी सूपने देंगे चावल को पकते हुए लगबग 10 मिनट हो चुके हैं मैंने इसे दो बार ढखा साथी बीच में चलाया भी तो आप यहां पर देख सकते हैं कि चावल काफी अच्छे से काढ़ा हो चुका है तो अब इसे स्टेश पर मैं गैस को बंद कर दोंगी हम इस इसे 10 मिनट के लिए छोड़ रही हूं 10 मिनट हो चुके हैं तो चावल हलका ठंडा हो चुका है अब हम इसे किसी बड़े बरतन में शिफ्ट कर लेते हैं चावल की मिक्षर को मैंने एक बड़े बरतन में शिफ्ट कर लिया है पर अभी भी इसमें काफी भाप है तो मैं इसे पापड बनाने की त्यारी करती हूँ इसे हम साइट रखेंगे साथी आप देख रहे होंगे कि मैंने यहाँ पर पॉलिथिन शीट बिचाए हुई है और इसे अच्छे से पोश लिया है जिसे इसमें कोई मिट्टी बेगर ना रहे है साथी हमें इस तरह की एक वाइट शीट भी चाहिए होगी जिसमें से आर पर हमें पापड देख सके तो आईए अब हम बनाना शुरू करते हैं तो सबसे बहले मैं शीट पर थोड़ा थोड़ा तेल लगा लूँगी क्योंकि इस शीट पर हमें पापड फिला ले होंगे इस तरीके से पुरी शीट पर पापड फिला ले साथी हाथों पर भी अच्छे से हम तेल लगा लेंगे जिससे चावल चिपके नहीं इसके बाद से चावल के मिक्षर में से हम छोटी सू लोई लेंगे जितना भी बड़ा हमें पापड बनाना हो इस तरीके से लोई को हम यहां इस तरीके से रख देंगे उपर से थोड़ा और तेल लगा लेंगे लोई के उपर पॉलिसिन शीट रखेंगे और एक थाली लेकर इसे हम दबा देंगे जहां पर लोई रखी है उस जहां पर हम दबा से इसी तरह से हम दूसरा पापड बना लेंगे इसी तरीके से दूसरी लोगी लेकर भी मैंने यहां पर रख दिया है अब इस पर शीट भी छा लेंगे और थाली से दबाएंगे पॉलिफिन को दीरे से हट आएंगे तो आप देख सकते हैं कि पापड कितना बढ़िया बना है इसी तरह से मैं और पापड बना लूँ इस तरीके से मैं सारे पापड इस शीट पर बना लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ यहां पर मैंने सारे पापड बना कर तयार कर लिये हैं और पॉन गिलास चावलों में लगबग 50-60 पापड बन कर तयार हुए हैं और काफी अच्छे पापड तयार हुए हैं तो अब इस पापड को मैं पूरे दिन की धूप दिखाऊंगी उसके बाद मैं आपको दिखाऊ दाल समस्क्त कार जार तक इस पापड को डिखाने के डूप और तो प्रयाम डिखांए के बाद एक दूप ईकलका इक दिन तो तेज धूप में इस मैं 2 दिन काफी है इस पापड के लिए दो दिन में यह पापड काफी अच्छे स OCU जाएंगे तो मैं दो सारे को दिखाई क अच्नल पर टरूने दूबAL के दिखानें के पाद अभॉदल को आपिता है कि अफया अब मैं त captiv लेती हूं औरल iki ता राकूंक में ब었다 कर दिखाती हैं जिर में प्रॉम गरम गडूमें ने डाल दीया है और विर सब्सक्राड़ कि अफ्य गार टॅब दूटे हैं और यहां पर मैंने सारे पापड तल कर तयार कर लिये हैं तो आप देख सकते हैं कि तो बिल्कुल बी ज़र नहीं आराइने हैं तोड़ने बहुत ही आसानी से दूट रहे हैं और खाने में भी बहुत ही बढ़िया हैं आप देख सकते हैं तो इस तरह से आप चावल के पापड बनाएं और अपने मेमानों को सर्व करें सालव रेश्टोर करें घरवालों को खिलाएं अगर आपको मेरी पापड की रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें फिर मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुड़ बै थैंक यू